दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आई होप कि आप लोग अच्छे होंगे। इस बॉक्स के अंदर एक शानदार डिवाइस है, ऐसी डिवाइस जो किसी भी कंपोनेंट की वैल्यू आसानी से बता देती है, बिल्कुल डिजिटल है। नॉर्मली हम किसी भी कंपोनेंट को चेक करने के लिए या फिर किसी कंपोनेंट की वैल्यू निकालने के लिए multimeter का इस्तेमाल करते आए हैं, लेकिन इसके अंदर जो मीटर है उसे LCR meter कहते हैं। तो चलिए फटाफट से मैं इसे खोलता हूं और आपको दिखाता हूं। इस डिवाइस को मैंने बॉक्स से बाहर निकाल लिया है। इस डिवाइस का नाम है मल्टी फंक्शन टेस्टर, और अगर इसे हम आ, दूसरी लैंग्वेज में बोलो तो LCR meter भी इसे कहते हैं। इसमें किसी भी कंपोनेंट को टेस्ट करना बहुत ही आसान है। आ, इस डिवाइस के कई वर्जन हैं और कई कम, अलग-अलग कंपनियां इसे सेल करती हैं। मैंने अमेज़न से बहुत अलग-अलग टाइप के इसमें डिवाइस देखे, लेकिन ये वाला मुझे अच्छा लगा क्योंकि इसमें चार्जिंग सिस्टम दिया गया है। चार्जिंग सिस्टम होने से हम इसको ईजिली चार्ज कर सकते हैं। एक दूसरा भी डिवाइस था जिसमें बैटरी को लगा के आप चेक कर सकते, लेकिन वो ओपन था। मैं एक चीज़ यहाँ पर कंफर्म करना चाहूँगा, इस डिवाइस का कॉस्ट ज़्यादा है। अगर आप लोग आप लोगों को थोड़ा सा इंपॉर्टेंट ये लगता है तभी खरीदिएगा। मैं ये नहीं कहूँगा कि आप आपने ख़रीदना ही ख़रीदना है, नहीं दोस्तों, नॉर्मली काम आपके multimeter से हो जाते हैं, लेकिन अगर आप चाहते हैं कुछ एडवांस सीखना तो इसको तभी खरीदिएगा। मैं बिल्कुल भी रिकमेंड नहीं करूँगा कि आप ख़रीदें क्योंकि ये थोड़ा सा ज़्यादा कॉस्ट। इस चीज़ और मैं बता दूं, ये कोई स्पॉन्सरशिप वीडियो नहीं है, मैंने सिर्फ अपनी ज़रूरत के हिसाब से ही इसे ख़रीदा है क्योंकि आपको कुछ नई चीज़ें यहाँ पर दिखाना चाहता था। अब यहाँ पर इसे स्टार्ट कर लेते हैं और इसमें एक डिस्प्ले दी गई है, रंगीन डिस्प्ले यानी कि सॉरी कलरफुल डिस्प्ले है। और यहाँ पर कुछ जो ये सॉकेट बना हुआ है ना, बिल्कुल ऐसे यहाँ पर बना हुआ आ रहा है। और इसके बारे में थोड़ा सा और गहराई से हम जानेंगे, लेकिन एक चीज़ आपको बता दूँ, वीडियो हमारी हमेशा लंबी होती है तो थोड़ा सा अगर टाइम हो तभी देखिएगा, वरना इसको स्किप मत करें या फिर बाद में देख सकते हैं, ऐसी कोई बात नहीं है, बाद में देख सकते हैं, लेकिन स्किप बिल्कुल भी मत करें। अब देखिए यहाँ पर कुछ नंबर्स लिखे हुए हैं सॉकेट में, और यहाँ पर भी लिखे हुए हैं नीचे वाली लाइन पे, और यहाँ पर भी सेम वैसा ही है जैसा यहाँ पे लिखा होगा और जैसा यहाँ पे लिखा इसके अंदर भी जो सॉकेट बना हुआ है ना, बिल्कुल वैसा भी वहीं पे लिखा रहेगा। अब यहाँ पर इसका यूज हमने कैसे करना है और क्या-क्या इसमें हम कंपोनेंट चेक कर सकते हैं। इसमें सभी कंपोनेंट चेक होते हैं। चलिए हम स्टार्ट करते हैं चेक करना। ज़्यादा आपका टाइम वेस्ट नहीं करूँगा, लेकिन उससे पहले आपको बता दूं इसके अंदर क्या-क्या चीज़ें हमें मिल रही हैं। वैसे इनकी कोई भी ज़रूरत मुझे नहीं लगती है, लेकिन आपको दिखा देना चाहूँगा। एक कैपेसिटर है और एक एलईडी है वैसे ही टेस्ट करने के लिए, और एक छोटा सा डाटा केबल है दिया गया है। वैसे तो डाटा केबल की जरूरत नहीं थी, हम मोबाइल से भी इसको कर लेते। और यहाँ पर ये अलग से अगर लगाना चाहे तो कर सकते हैं। अभी मैं आपको यहाँ पर बता दूंगा तो आप समझ जाएंगे इसका इस्तेमाल क्या है। बाकी इसका इस्तेमाल भी आपको अभी बता दूंगा। चलिए यहाँ पर एक कैपेसिटर है, एक, एक एलईडी है और कई कंपोनेंट्स हम निकाले थे। एक जीनर डायोड दिए गया है, सॉरी ये हमने अलग से यहाँ पर निकाला है, और भी कई चीज़ें हैं। रेगुलेटर है, मॉसफेट है और ट्रांजिस्टर है, कई चीज़ें हैं हम बाहर निकाल लेते हैं। पहले जो भी जो भी चीज़ हमें यहाँ पर दिख रही है, तीन टांग दो टांग वाली, उसे बाहर निकाल लेते हैं, भले कैपेसिटर हो भले वो कुछ भी हो, फटाफट से हम बाहर निकाल लेते हैं। तो वही चीज़ें इससे चेक होनी है। मैं आपको एग्जांपल दे दूँ, बाकी आप खुद भी इससे कर सकते हैं अगर आप खरीद देंगे तो। मैं ये नहीं कहूँगा खरीदना ही खरीदना है, सिर्फ देखिए। हाँ, अगर आप नहीं खरीद पाते हैं और कुछ भी चीज़ सीखना चाहते हैं तो कमेंट छोड़ देना, इस पर मैं और भी मैं कई प्रैक्टिकल करके आपको बता दूंगा। तो कुछ components यहाँ पर मेरे पास हैं, और हाँ एक डायोड निकालना भूल गया, तो डायोड और रजिस्टर भी मैं ज़रूर यहाँ पर निकालूंगा। ठीक है, दो चीज़ और निकाल ली मैंने। लगभग सभी components यहाँ पर, बेसिक कंपोनेंट हमारे यहाँ पर हो चुके हैं। अब इसको स्टार्ट करते हैं, और स्टार्ट करते हैं तो यहाँ पर कुछ आपको नंबर्स दिख रहे होंगे। चलिए आपको ये कुछ ही देर में ऑफ हो जाएगा, तो यहाँ पर आपको समझा देता हूँ। थोड़ा सा फोकस कर दूँ। वीडियो की क्वालिटी अगर थोड़ा सा लो आ रही हो तो आप फटाफट से वीडियो की क्वालिटी बढ़ा लीजिएगा, और वीडियो में पेशेंस ज़रूर होना चाहिए, तो तभी आप सीख पाएंगे, यानी कि फटाफट से आपने स्किप कर दिया। तो देखिए एक दो तीन एक दो तीन दो और नीचे के ए ए एक दो तीन तीन तीन। इसका मतलब आप बिल्कुल भी गहराई से मत जाइएगा कि हमने समझना ही समझना है। सिंपल भाषा में समझिएगा कि आपके पास जो भी कंपोनेंट है, जो भी कंपोनेंट है, भले रेजिस्टेंस हो, भले ही आपके पास डायोड हो, भले कुछ भी हो, तो आपने इसको दो पिनों में डाल देना, भले एक दो में डालिए, भले एक तीन में डालिए, या फिर सेम नंबर में नहीं डालना है, दो दो में आपने नहीं डालना है, एक तीन एक दो में आप डाल सकते हैं। तो देखिए एक रजिस्टर है, इसकी एक फर्स्ट लेग हम एक मिनट इसको, और ये जो है इसका लॉक करने वाला है, इसको ऐसे ओपन हो जाएगा, ऐसे लॉक हो जाएगा। तो ओपन करते हैं और पहली पिन और तीसरी पिन, सॉरी पहली इसकी टांग को हम एक में डाल देते हैं और दूसरी टांग को हम तीन में डाल देते हैं। अभी दो में भी डाल सकते हैं, ऐसा नहीं है, अभी आपको वो भी दिखा दूंगा। देखिए एक और तीन में इसकी टांग को मैंने फंसा लिया है। ठीक है, रजिस्टर यहाँ पर लॉक हो चुका है, एक मिनट सही से इसको लगा लूँ। रजिस्टर यहाँ पर लॉक हो चुका है। तो चलिए इसको हम ऑन करते हैं और यहाँ पर जो भी रजिस्टर की वैल्यू होगी यहाँ पर शो होगी। बिल्कुल देखिएगा ये टेस्टिंग मोड में चला गया है और देखिए रजिस्टर और है कौन कौन सी टांग कहाँ पर है, एक और तीन में हमने इसको डाला था। यहाँ पर ये भी आ जाएगा भाई एक और तीन में इसमें इसमें आपने डाला था, ये देखिए एक और तीन में इसमें डाला था। और रजिस्टर की वैल्यू चार सौ सड़सठ पॉइंट फाइव किलो ओम्स, यानी कि लगभग साढ़े चार सौ किलो ओम्स की ये रजिस्टर है। चलिए इसको हम कंफर्म करने के लिए multimeter से भी हम चेक करेंगे। चलिए चार सौ सड़सठ पॉइंट फाइव किलो ओम, देखिए फटाफट से इसे multimeter पे चेक करता हूँ। देखिए चार सौ तेरह, चार सौ अठारह बता रहा है, और अलग multimeter से चेक करूँ तो अलग वैल्यू बता देगा, लेकिन किसी भी multimeter से आप चेक करेंगे तो सभी की अलग वैल्यू आएगी, लेकिन एक्यूरेट किसी में नहीं दिखाएगा, लगभग थोड़ा सा उन्नीस बीस का अंतर आपको जरूर लगेगा। देखिए ऐसे उंगली लगाने से थोड़ा इसकी वैल्यू जो है हाथ का रेजिस्टेंस की वजह से हो जा रहा है, तो ऐसे करके लगा लिया। तो देखिए अब कितना आ रहा है, चार सौ इकसठ इसका आ रहा है। वहाँ पे सड़सठ दिखा था बट वहाँ पे एक थोड़ा सा उन्नीस बीस ज़रूर होगा, लेकिन यहाँ पर इसने इसकी वैल्यू एक्यूरेट बता दी है। रजिस्टर का हो गया। अब हम कैपेसिटर पे चलते हैं, इसकी कितने माइक्रोफैराड का है तो ये ये भी बता देगा। इसको हम वही एक, एक और तीन, एक और दो टांग में डाल सकते हैं। इसके गैप इतना है कि हम इसको एक और तीन में, चलिए एक और दो में ही डाल देते हैं अब की बार। इसको पहले इसको स्टार्ट नहीं करना है, पहले इसको इस तरीके से फंसा लेना है और आपने लॉक कर लेना है। अब दबाइए और सॉरी दबाता हूँ और इसकी वैल्यू यहाँ पर आ जाएगी। वोल्ट नहीं आएगा, इसका जो है वैल्यू आ जाएगा, यानी कि इसका जो स्टोरेज रहेगा वो आ जाएगा। चलिए ऑन करते हैं, टेस्टिंग पे है। ये कैपेसिटर यहाँ पर 945.3 माइक्रोफैराड का बता रहा है। चलिए देखते हैं कितने माइक्रोफैराड का है। ये हज़ार माइक्रोफैराड का है। एक चीज़ आपको कंफर्म करवा दूँ, अगर ये हज़ार माइक्रोफैराड का है तो एक्यूरेट हज़ार माइक्रोफैराड कभी भी कैपेसिटर नहीं दिखाता है। अगर मैं इसे कैपेसिटर मीटर से भी चेक करूँ ना कैपेसिटर को, तो फिर भी वैल्यू इसका हज़ार माइक्रोफैराड नहीं आती है। तो यहाँ पर थोड़ा सा इसमें कम दिखाता है, कैपेसिटर के मामले में थोड़ा सा ये कम दिखाता है। आपको फिर से दिखा दूँ, और भी चीज़ें इसमें दी गई हैं कैपेसिटर के बारे में। कुछ भी यहाँ पर वोल्टेज लॉस भी बता रहा है, ई एस आर भी बता रहा है, सत्ताईस ओम्स का इसमें हुआ टोटल इसमें बता रहा है। अभी ये एक और दो नंबर पे हमने इसके टांग को घुसेड़ा है, एक और दो पिन पे। चलिए अब आपको मैं दूसरे में दिखाता हूँ, आपको एक और तीन में करके दिखाता हूँ। अभी देखिएगा एक और तीन में आपको आ जाएगा। चलिए दो और तीन में दिखाता था, एक को छोड़ के हम दो और तीन में इसको डालते हैं और इसको हम स्टार्ट करते हैं। अभी देखिए वहाँ पर देखिएगा दो और तीन लिखा हुआ आ जाएगा। देखिए दो और तीन में अभी हमने इसको डाला हुआ है। अब एक और दो का भी दिखा देता हूँ। चलिए लगे हाथ, ऐसा नहीं कि आपने एक और तीन में ही डालना है या फिर एक और, एक और दो में ही इसमें इसमें फंसाना है, आप किसी में भी कर सकते हैं। ये तो सुविधा के लिए जो कंपोनेंट के टांग का गैप है ना उसी के हिसाब से यहाँ पर दिया गया है। तो देखिए अभी एक और दो में इसको डाला है। तो इस तरीके से कैपेसिटर की वैल्यू भी हमने चेक करी है। तो कंप्लीट हो चुके हैं। तीसरा कंपोनेंट ये क्या है मुझे तो पता है क्या है, लेकिन ये बताएगा ये क्या है, ये मीटर बताएगा जी ये क्या है। चलिए सर्च करते हैं। यहाँ पर देखिए इसकी तीन टांगें हैं, तीन टांग आप एक दो तीन में घुसेड़ दीजिए या फिर इधर एक दो तीन में घुसेड़ दीजिए। चलिए यहाँ तो हमने कर लिया, यहाँ नीचे जो एक दो तीन लिखा चलिए उसी में डाल देते हैं इस तरीके से और इसको लॉक कर देते हैं इस तरीके से। चलिए स्टार्ट करते हैं। अब है क्या चीज़, देखिए ये है हमारा बीजेटी यानी बायपोलर जंक्शन ट्रांजिस्टर है, ये एनपीएन ट्रांजिस्टर है, साफ लिखा हुआ है एनपीएन ट्रांजिस्टर है और बीजेटी। और देखिए भाई आश्चर्य की बात तो ये है, इसने ये भी बता दिया कि इसकी जो पहली टांग है वो बेस है, दूसरी कलेक्टर है, तीसरी अमीटर है। यानी कि हमने एक नंबर पे जो टांग इसमें डली हुई ना वो हमारी बेस है, दूसरे पे कलेक्टर है, तीसरे पे अमीटर है।
चलिए ये तो हो गया। अगर यहाँ पर देखिए, अगर यहाँ पर इस ट्रांजिस्टर को हम उल्टा इस तरीके से डाल देते हैं तो देखिए अभी ये बेस की पिन ये बता रहा था, ठीक है। अब इसको हम इससे ऐसे उल्टा डाल लेते हैं, 1 2 3 में ऐसे उल्टा, अब 3 2 1। अब डेफिनेटली ये जो तीसरे नंबर की पिन पे इसकी बेस की लेग इसमें डल चुकी है, ठीक है। अब देखिए क्या ये बता पाता है उल्टा करके, वो भी हम टेस्ट करेंगे। वाह यार मज़ा आ गया, तीसरे नंबर की पिन पे बेस की पिन है, इसने बता दिया। अभी यहाँ पे एक पे आ रहा था ना, अब तीसरे नंबर पे, और अमीटर हमारी पहले नंबर पे, कलेक्टर हमारी दूसरे नंबर पे। वाह यार मज़ा आ गया। ऐसा डिवाइस शायद ही आपने पहले कभी देखा होगा। और जब मैंने इसे देखा वाकई में मुझे काफ़ी मज़ेदार लगा, और मैं, मैंने उसी दिन ठान लिया था भाई ये ख़रीद के आपको इसमें जो भी चीज़ टेस्ट होती है वो चेक करके ज़रूर बताऊंगा। भाई आपके लिए इतना तो मैं ज़रूर कर सकता हूँ, और कोई कोई नई चीज़ें दिखेंगी ना वो भी आपके लिए उनकी वीडियोज़ में ज़रूर बनाऊंगा। तो एन पी एन ट्रांजिस्टर ये है, बता दिया, P N P, N P N और H F E, sorry sorry इसका एच एफ ई भी दिखा रहा था, वो भी इसका जो है वहाँ पर वो दिखाना भूल गया। इसके बारे में पूरा डिटेल यहाँ पर लिखा हुआ है। देखिए इसका एच एफ ई सत्ताईस पॉइंट फाइव है और ये सब इसका पूरा बता रहा है। देखिए ऐसा डिवाइस वाकई में मेरे लिए तो बहुत ही ज़बरदस्त ये डिवाइस होगा कि अब तो बहुत सरल हो गया यार, मुझे गूगल वगैरह नहीं करना पड़ेगा काफ़ी ट्रांजिस्टर के लिए, मैं फटाफट से इसमें डाल दिया करूँगा। और एक छोटी सा ये, ये भी क्या है, बी सी पाँच सौ सत्तावन है, इसका नंबर मैंने आपको बता दिया, लेकिन चलिए कोई बात नहीं। अब इसमें ये बताएगा कि ये क्या है, बी सी पाँच सौ सत्तावन। देखिए ये पी एन पी है, अभी वो एन पी एन था तो ये अब ये पी एन पी ट्रांजिस्टर है बी सी पाँच सौ सत्तावन, और ये B J T bipolar junction transistor P N P में है। और दूसरी पिन इसकी बेस की है, दूसरी पिन यानी कि बीच की पिन इसकी बेस की है, पहली पिन इसकी कलेक्टर की है और तीसरी मीटर की है। ये भी बहुत ही शानदार इसने इसका रिजल्ट दिया है, इसका एच एफ ई वैल्यू पूरा इसे यहाँ पर टोटल यहाँ पर दिया गया है। और एक और है ये, हाँ एक चीज़ मैं आपको बता देना चाहूँगा, कोई भी ट्रांजिस्टर शॉर्ट है तो वहाँ पर फॉल्ट करके लिखा हुआ आएगा, या फिर यहाँ पर एक इस तरीके से लिखा हुआ है कि मैं आपको बता, ये सबसे लास्ट में ही करूँगा, पहले मैं आपको और ट्रांजिस्टर दिखा देता हूँ। जो फॉल्टी ट्रांजिस्टर होंगे उनका कोई भी वैल्यू वहाँ पर लिखा हुआ नहीं आएगा। देखिए ये तीन टांग यहाँ पर हमने डाल दी है, लॉक करा। चलिए, और हाँ एक मॉसफेट भी मैं यहाँ पर निकाल के आपको दिखाना चाहूँगा। ये तो हाँ ये B J T N P N transistor है, इसका एच एफ यहाँ पर दिया गया है और बाकी यहाँ पर इसका जो डिटेल है वो यहाँ पर आप पढ़ सकते हैं। और एक बार मैं आपको डायोड भी दिखा, सॉरी पहले मैं आपको जेनर दिखाता हूँ। जेनर डायोड चेक करने के लिए आप यहाँ पर के ए कैथोड और एनोड, ठीक है, कैथोड और एनोड, इस डायोड के हमेशा पॉइंट में कैथोड और एनोड होता है। तो जेनर को आप यहाँ पर चेक करेंगे कितने वोल्ट का जेनर है वो ज़रूर यहाँ पर ये बता देता है। बहुत ही बढ़िया डिवाइस मुझे लगा। चलिए लॉक करते हैं, ऑन करते हैं।
वाओ, बहुत ही शानदार यार ये डिवाइस मुझे लगा। ये जेनर की इसने भाई ये वैल्यू बता दी, बताइए जेनर की वैल्यू बता दी, कैथोड और एनोड यहाँ पर ये इसने दिखा दिया है। और एक बार मैं इसको जेनर को पलटता हूँ और ऐसे करके भी चेक करूँगा। 24.1 वोल्ट का ये जेनर डायोड है, यानी कि 24 वोल्ट का ये जेनर डायोड है। अगर आप लोगों को साफ-साफ दिख रहा हो तो यहाँ पर आप क्लियरली देख सकते हैं। ये देखिए जेनर की वैल्यू 2 और 4, अगर दिख रहा हो तो अच्छी बात है। सी 2 और 4, 24 वोल्ट का ये जेनर है, इसने बता दिया। एक तरफ को वोल्ट बताता है और दूसरी तरफ को ये उसका जो रेजिस्टेंस है वो बताता है। ये भाई मज़ेदार चीज़ मुझे इसमें लग गई है, मतलब काफ़ी ज़बरदस्त डिवाइस मुझे लगा। और ये चलिए एलईडी भी चेक करते हैं। एलईडी को तो हम ऊपर चेक करेंगे, ये सिर्फ जेनर के लिए स्पेशल ये पोर्ट दिया गया के ए ए, कैथोड और एनोड वाला। अब एलईडी चेक करते हैं, चलिए लॉक कर दिया, ऑन करते हैं। एलईडी ग्लो हुई। एलईडी जो हमारी डायोड के अंतर्गत आती है, लाइट इमिटिंग डायोड से बोलते हैं, तो डायोड के अंतर्गत आती है। तो एलईडी का जो यहाँ पर ये बता दिया 1.91 वोल्ट की ये एलईडी है और ये डायोड के अंतर्गत आता है, इसको डायोड। और हाँ, इसमें कॉइल भी आप चेक कर सकते हैं। कॉइल अभी मेरे पास, चलिए ढूंढता हूँ आपके लिए, तो इतना कर सकता हूँ। कॉइल ढूंढता हूँ, उसके बाद आपको टेस्ट करवा के दिखाता हूँ। फिलहाल एक दो कंपोनेंट और हैं, two N two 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 A transistor है यहाँ पर, इसका चेक कर लेते हैं। और wow, base collector emitter pin आ गई, B J T N P N transistor है, ये भी काफ़ी मज़ेदार परफॉर्मेंस इसने दिया है। और चलिए एक डायोड का भी चेक कर लेते हैं हम। डायोड को हम इस वाले पोर्ट पे चेक करेंगे, ऊपर वाले में लॉक कर लेते हैं और इसे स्टार्ट कर लेते हैं। डायोड देखिए, वाह यार, इसने डायोड की भी यहाँ पर पोजीशन बता दी है, कैथोड एनोड कौन सा है। देखिए एक नंबर पे हमारा और तीन नंबर पे हमारा कौन कौन सा है, देखिए इसने बता दिया कैथोड और एनोड। अगर हम इसको पलट देते हैं इसको, तो यहाँ पर ये बिल्कुल उल्टा आ जाएगा। देखिए ध्यान दीजिए, अभी यहाँ को है ना, अब देखिए मैंने इसको पलटना है और लॉक कर देना है। देखिए अभी ध्यान से देखिए, स्टार्ट कर दिया है, आ गया ना। अब कैसे भी इसे लगा लो भाई, ये फूकने का नहीं, ये सोच रहे हो यार गलत लगे तो फूक जाएगा, नहीं दोस्तों ये फूकने का नहीं। अब मैं आपको आ, अभी क्या बचा हुआ है, मॉसफेट बचा हुआ है और दूसरा है कॉइल बचा हुआ है, उसको भी फटाफट से करवा देता हूँ। तो चलिए कुछ components और मैं यहाँ पर लेके आ गया हूँ जिन्हें हम यहाँ पर चेक करेंगे, क्या वो भी अपनी वैल्यू बताते हैं। एक हमारे पास यहाँ पर ये मॉसफेट है I R F बत्तीस जीरो पाँच, इस मॉसफेट का हम चेक करते हैं, क्या ये मॉसफेट मॉसफेट के रूप में दिखाता है या फिर कुछ और।
वाह यार, N channel MOSFET, MOSFET N channel. और यहाँ पर ये फर्स्ट पिन इसकी गेट, दूसरी ड्रेन, तीसरी सोर्स। नहीं दिख रहा हो तो बिल्कुल देख सकते हैं। इसके बारे में टोटल यहाँ पर दिया गया है, मॉसफेट एन चैनल मॉसफेट है। तो यार जब इतना सब कुछ ये मीटर बता सकता है तो ये मीटर वाकई में हमारे लिए बहुत उपयोगी हो सकता है। आ, कभी भी मेरे को ज़रूरत पड़ेगी तो मैं इसी अब मीटर का इस्तेमाल करूँगा। multimeter से बेहतर मुझे ये मीटर लगा, तो Rechargeable भी है, ये मेरे लिए काफ़ी अच्छा है। और एक और कंपोनेंट है, इसको भी चेक करते हैं। ये B J T N P N sorry P N P transistor है, बाकी इसका डिटेल से दिया गया है। तो ट्रांजिस्टर ये एक यहाँ पर हमारे पास I R sensor है, तो एक बार इसे भी मैं अपना जो है चेक करना चाहूँगा, क्या ये क्या दिखाता है I R sensor पे, क्या रिएक्ट करता है। इसे ये डायोड की तरह दिखा रहा है, एक दो तीन नंबर की पिन पे ये डायोड की तरह दिखा रहा है। हाँ बिल्कुल, ये इसके अंदर एक एलईडी होती है, I R LED, तो बिल्कुल ये एलईडी डायोड के अंतर्गत आती है, तो इसने सही है, इसको डायोड ही दिखाया है, लेकिन I R लिखा हुआ नहीं है, इतना मुझे अच्छा नहीं लगा ये। चलिए कोई बात नहीं, बेसिक कंपोनेंट चेक हो रहे हैं। और एक एल डी आर है हमारे पास, एल डी आर को भी टेस्ट करेंगे इसी में, एल डी आर को भी इसमें टेस्ट करेंगे, वेट करते हैं। एल डी आर को इसने कैपेसिटर की तरह दिखाया है, इसकी वैल्यू सत्ताईस पी एफ इसने दिखाई है। एल डी आर को एल डी आर की तरह नहीं दिखाया है, वैसे रेजिस्टेंस होता है, लाइट डिपेंडेंट रेजिस्टेंस को बोलते हैं। और एक चीज़ और है हमारे पास, आई जी बी टी, जो इंडक्शन के अंदर लगता है। चलिए इसको भी हम चेक करेंगे इस पर, लेकिन इसकी पिन काफ़ी बड़ी हो गई है, तो एक काम करूँगा मैं इसको फैला देता हूँ, दो एक और तीन, हाँ इस तरीके से यहाँ पर काफ़ी स्पेस हमारे लिए बन जा रहा है। चलिए अब देखते हैं, इसको लॉक नहीं करूँगा क्योंकि इसमें इस, ये इसने इसको डायोड की तरह दिखाया है, लेकिन मुझे लगता है कि सही से इसकी पिन अटैच नहीं हुई है। अब करते हैं, इसने इसको डायोड की तरह ही दिखाया है। आई जी बी टी का इसमें सही रीडिंग नहीं आ रहा है। अब बचा हमारा कॉइल, कॉइल को मैं यहाँ से अभी निकाल लेता हूँ चेक करने के लिए, ठीक है। इसके अंदर से यहाँ से निकाल लेता हूँ डी टी एच सर्किट से। ये कॉइल है हमारी छोटी वाली, कॉइल को चेक करते हैं और देखते हैं कि कॉइल क्या रीडिंग, कॉइल क्या बताता है, क्या कॉइल को कॉइल की तरह यहाँ पर शो करता है या फिर रेजिस्टेंस की तरह। देखते हैं, इसने इसको रेजिस्टेंस की तरह दिखाया है, पॉइंट तैंतीस ओम्स का ये रेजिस्टेंस है करके इसने दिखाया है। लेकिन कभी-कभी ये कॉइल को यहाँ पर कॉइल करके भी यहाँ पर शो करवा देता है। वैसे कॉइल में वायर होती है उसकी रेजिस्टेंस वो दिखा देगा। चलिए एक बार और मैं इसको टेस्ट करना चाहूँगा अपना कन्फ्यूजन दूर करने के लिए।
रजिस्टर, तो एज ए रजिस्टर इसने इसको दिखाया है। बाकी अदर कंपोनेंट्स का जो परफॉर्मेंस था काफ़ी अच्छा इसमें रहा। इसमें और क्या-क्या चीज़ें आपको चेक करके मैंने दिखानी है तो नेक्स्ट वीडियोस मैं उसकी ही बना दूंगा, बस कमेंट करना। हाँ, एक चीज़ और है, क्रिस्टल यहाँ पर है, क्रिस्टल को भी चेक कर देते हैं। जो जो चीज़ें मुझे दिख रही है ना फटाफट से मैं उसे चेक कर ले रहा हूँ, लेकिन क्रिस्टल की टांग छोटी है तो यहाँ पर मुझे लगता है कि ये सही से नहीं हो पाएगा। चलिए चेक कर लेते हैं, क्रिस्टल को भी चेक कर लेते हैं। और नॉन दिखा रहा है दो, देखिए क्रिस्टल को इसने कुछ भी नहीं दिखाया। और नेक्स्ट आप क्या क्या इस पे चाहते हैं तो वो भी बता देना। एंड जो भी चीज़ें बची हुई है अगली वीडियो फिर अगले पार्ट पे आएंगी। फिलहाल ये वीडियो काफ़ी लंबी हो चुकी है। अगर इस आप मीटर को परचेज़ करना चाहते हैं, अगर वाकई में इसकी ज़रूरत है तभी ख़रीदिएगा, तो इसका लिंक मैं फ़िलहाल आपको डिस्क्रिप्शन में दूंगा, वहाँ से जाके चेक कर सकते हैं। और इस मीटर के लिए एक प्यारा सा लाइक ज़रूर कीजिएगा और हाँ, प्यारा सा कमेंट भी आपने करना है। Thank you so much for watching this video.